प्रिय विद्यार्थियों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम स्टैंडर्ड फिफ्थ का चैप्टर फोर Rakhi ki laj पढ़ेंगे। Rakhi ki laj वो वो ही राखी है जो बहन अपने भाई के हाथ पे बांधती है और भाई उसकी क्या लाज रखता है। देखो, चित्तौड़ की गद्दी पर उस समय विक्रमजीत विराजमान था। यानी एक कहानी है, उस समय कौन था? विक्रमजीत चित्तौड़ की गद्दी पर राजा था वो। वैसे तो विक्रमजीत के अंदर भी राजपूती आग और दमक थी, राजा थे वो राजपूत ही बनते थे, तो विक्रमजीत था उसके अंदर भी राजपूती आग और दमक चमक थी, पर सूझबूझ नहीं, यानी इतनी समझदारी उसमें नहीं थी। वह जिद्दी, कामी और बदला लेने वाला था। जो विक्रमजीत था वो जिद्दी था, कामी था और अपना बदला लेने वाला था। इसके अतिरिक्त उसमें एक आदत बहुत ही खराब थी। जिद्दी, कामी, उनके साथ साथ उसमें एक आदत और भी खराब थी, वह अपने वीर साथियों का अपमान कर देता था। जो उनके साथ वीर साथी थे, अपने दोस्त थे, उनका अपमान वो कर देता था। उसने भरे दरबार में अजमेर के करमचंद के मुंह पे तमाचा मारा था। भरे दरबार में, भरी सभा में, जो सभाएं होती थी उनमें अजमेर का जो करमचंद था उसके मुंह पे तमाचा मारा, चमाटा मार दिया था। करमचंद के पिता ने राणा सांगा का कंधे से कंधा मिलाकर साथ दिया था। जो करमचंद था जिसके तमाचा मारा, उसके पिता ने राणा सांगा का कंधे से कंधा यानी पूरा साथ मिलके उनका साथ दिया था। इसके अतिरिक्त विक्रमजीत सिंह है अपना समय पहलवानों और बल्लेबाजों, पहलवान और तलवारबाजों के साथ ही अधिक बिताते थे। उनके साथ भी इसके अलावा विक्रमजीत अपना टाइम कैसे पास करते थे, या तो पहलवान जो कुश्ती लड़ते हैं उनके साथ, या जो तलवारबाजी करते हैं उनके साथ अपना टाइम बिताते थे। चित्तौड़ की यह हालत जब गुजरात के सुल्तान बहादुर खां को पता चल, पता लगी कि विक्रमजीत ऐसा है, ये खबर गुजरात के सुल्तान बहादुर खां को पता चली, वह बड़ा खुश हुआ। कौन है? सुल्तान बहादुर खां है। यही तो मौका था अपने पूर्वजों की हार का बदला लेने का। पूर्वज यानी पहले की पीढ़ियों का, यानी सुल्तान बहादुर खां है उसके पास ये, ये मौका आ गया कि विक्रमजीत का मैं बदला कैसे लूँगा, मैं मेरे पूर्वजों का उनसे बदला कैसे लूँगा। तो उनके पूर्वज पहले हारे हुए थे बहादुर खां के।
बहादुर खां को मांडू के सुल्तान से भी मदद मिल गई थी। बहादुर खां था, उसको और अपनी सहायता किससे मिली? मांडू के सुल्तान से। वह एक बड़ी सेना लेके चित्तौड़ की ओर चल पड़ा। वह अपनी विक्रमजीत से युद्ध करने के लिए अपनी बहादुर खां सेना बड़ी तैयार करके चित्तौड़ की साइड चल पड़ा। उसने यहाँ फिरंगी तोमचे थे और एक इंजीनियर भी था, इसका नाम लबरी खां था। बहादुर खां के साथ था वो फिरंगी तोमचे थे और एक इंजीनियर था जिसका नाम लबरी खां था और एक मांडू का सुल्तान थे। विक्रमजीत सिंह है उस समय बूंदी के इलाके में अपनी सेना के साथ था। जब बहादुर खां यहाँ से पलायन किया उस समय विक्रमजीत सिंह था वो चित्तौड़ में नहीं था, बूंदी के इलाके में अपनी सेना के साथ था। जब उसे बहादुर खां के आक्रमण की खबर मिली, जब विक्रमजीत सिंह को पता चला कि बहादुर खां मेरे पे आक्रमण करने आ रहा है, ये खबर मिली तो उसने तुरंत लड़ने का फैसला लिया। विक्रमजीत सिंह ने तुरंत युद्ध करने का फैसला ले लिया। कुछ सेना उसने चित्तौड़ की रक्षा के लिए भेज दी। उसके पास जो सेना थी उसमें से कुछ सेना तो वो चित्तौड़ की रक्षा के लिए भेज दी। आखिर राणा सांगा के पुत्र उदय सिंह की रक्षा करना भी बहुत आवश्यक था। राणा सांगा का पुत्र था उदय सिंह, उसकी रक्षा चित्तौड़ के किले में था तो उसकी रक्षा करना भी बहुत जरूरी था, इसलिए उसने सेना चित्तौड़ के लिए भेज दी। मेवाड़ की रक्षा करने सभी राजपूत वीर आए और मेवाड़ की रक्षा करने के लिए जितने भी उनके पास राजपूत वीर थे वो सब आए। बूंदी का राजा अपने 500 हाड़ा वीरों के साथ आया। विक्रमाजीत बूंदी में थे तो बूंदी का राजा अपने 500 हाड़ा वीरों के साथ भी वहां युद्ध करने आए। सोनीगुरा और देवरा के वीर भी आए। झालावाड़ और आबू के राव भी इकट्ठे हुए। बहादुर खान ने चित्तौड़ के किले पे डेरा डाल दिया। सब इकट्ठे हुए, सोनीगुरा और देवरा के वीर भी आए, झालावाड़ और आबू के राव भी इकट्ठे हुए। बहादुर खान ने चित्तौड़ के किले के घेरा यानी किले के चारों ओर घेरा डाल दिया उनकी बहादुर खान की सेना ने। मौत से जूझने वाले राजपूत कम थे, यानी मौत का सामना करने वाले राजपूत, वीरता से लड़ने वाले वीर कम थे, पर उनके दिल में उत्साह था। जितने भी थे उनके दिल में उन लड़ने का उत्साह था। गढ़ के अंदर रानी कर्णावती और उनकी पूज्य सास जवाहरबाई मौजूद थी। जो चित्तौड़ का किला था उसके अंदर रानी कर्णावती थी और उसकी पूज्य सास जवाहरबाई अंदर मौजूद थी।
रानी कर्मावती को एक बात सूझी। रानी कर्मावती के दिमाग में एक बात आई। उसने राजपुरोहित को बुलाया। राजपुरोहित यानी जो राज्य में समाचार भेजने के लिए राजपुरोहित होते थे, तो उसको बुलाया और एक पिटारी में राखी रखी। कर्णावती ने एक राजपुरोहित को बुलाया और एक छोटी सी पिटारी में राखी रखी। पचास हाड़ा सवारों के साथ राजपुरोहित को सुरंग से द्वारा किले से बाहर निकाला। सुरंग होती थी राजमहलों के बाहर की साइड निकलने के लिए, ज़मीन से खोद के उसको तैयार किया जाता था। तो उस सुरंग से राजपुरोहित को किले के द्वार से बाहर निकाल दिया गया। उसने पिटारी में मुगल सम्राट हुमायूं के लिए राखी भेजी थी। जो राजपुरोहित को पिटारी दी थी उसमें क्या था? हुमायूं के लिए राखी जो कर्णावती ने भेजी। कर्णावती ने उसे अपना भाई बनाया और उससे रक्षा की प्रार्थना की। कर्णावती ने हुमायूं के लिए पिटारी में राखी भेजी कि मैं आपकी बहन हूँ और आपको राखी भेज रही हूँ, मेरी रक्षा करना। रक्षा से उसकी प्रार्थना की। जवाहर बाई ने कहा, क्या तुम समझती हो कि हुमायूं मुसलमान होकर एक दूसरे मुसलमान के खिलाफ लड़ेगा? जवाहर बाई जो कर्णावती की सास थी, उसने अपनी बहू कर्णावती को कहा कि क्या तुम समझती हो कि हुमायूं एक मुसलमान है और उधर से बहादुर खां है, वो भी मुसलमान है, तो हुमायूं मुसलमान होकर एक दूसरे मुसलमान के खिलाफ लड़ेगा क्या? कर्णावती ने कहा, हाँ मुझे विश्वास है। कर्णावती ने अपनी सास जवाहर बाई को आंसर दिया कि हाँ मुझे विश्वास है कि वह अपनी राखी बंद बहन की रक्षा के लिए अवश्य आएगा। यानी मैंने राखी भेजी है तो मैं उसकी राखी बंद बहन हो गई और वो अपनी राखी बंद बहन की रक्षा के लिए जरूर आएगा। राजपुरोहित रातों रात किले से बाहर निकलकर हुमायूं से मिलने के लिए चल पड़ा। जो राजपुरोहित था, पिटारी में कर्णावती ने राखी भेजी, वो रातों रात किले से बाहर निकलकर हुमायूं से मिलने के लिए वहाँ से चल दिया। बहादुर खां का दबाव बढ़ता जा रहा था। बहादुर खां की सेना थी, वो चित्तौड़ के किले को चारों ओर से घेर रही थी, उनका दबाव बढ़ रहा था। कर्णावती को अपने मुँह बोले भाई हुमायूं के उत्तर की प्रतीक्षा थी। जो कर्णावती थी उसने अपना मुँह बोला भाई हुमायूं को बनाया था, अपने मुँह बोले भाई के उत्तर यानी उसके अपनी राखी के उत्तर की प्रतीक्षा थी कि मैंने राखी भेजी है, वो मेरी सहायता करने आएंगे। उसे भरोसा था कि हुमायूं अपनी बहन की मदद करने सेना लेकर जरूर आएगा। कर्णावती को पूरा विश्वास था, पूरा भरोसा था कि हुमायूं है अपनी बहन कर्णावती मदद के लिए मांगी है तो वो मदद करने के लिए एक बार जरूर आएगा।
बहादुर खां का दबाव बहुत अधिक बढ़ रहा था। किले की विशाल दीवार हिल गई और लगभग 45 फीट तक ढह गई। बहादुर खां था उसका दबाव, बहादुर खां की सेना था उसका दबाव और ज़्यादा बढ़ रहा था, यानी युद्ध तेज हो रहा था, तेजी पे चल रहा था। किले की विशाल बड़ी बड़ी दीवारें थी वो हिल रही थी, लगभग 45 फीट तक ढह गई, यानी दीवार धस गई। बुरी तरह मारकाट हो रही थी, युद्ध था वो बुरी तरह चल रहा था। जवाहर बाई को अब कोई आस नज़र नहीं आ रही थी। कर्णावती की सास थी जवाहर बाई, उसको कोई आस नज़र नहीं आ रही थी कि हुमायूं आएगा। उन्होंने अपनी बहू कर्णावती को बुलाया और कहा, बेटी अब वीरता दिखाने का समय आ गया है। जवाहर बाई ने अपनी बहू कर्णावती को बुलाया और कहा कि बेटी कोई सहायता के लिए नहीं, अब वीरता यानी जो ताकत है वीरता की वो ही दिखाने का समय आ गया है। शायद थोड़ी देर तक ही हमारे वीर इस हमले को रोक सकेंगे, यानी हमारे पास वीर सैनिक हैं वो बहुत कम हैं और थोड़े ही टाइम के लिए वो इस हमले को रोक सकेंगे। कर्णावती ने एक बार फिर किले के बाहर नज़र दौड़ाई। कर्णावती है उसने एक बार यानी किले के चारों ओर फिर बाहर देखा, नज़र दौड़ाई। वह बुदबुदाई यानी कुछ मुंह से बोली, मेरा मुंह है बोला भाई हुमायूं आएगा ज़रूर। मुंह से बुदबुदाते हुए क्या कहा कि मेरा जो मुंह है बोला भाई हुमायूं जो मैंने बनाया है वो आएगा ज़रूर। बालक उदय सिंह को किसी भी तरह किले से बाहर निकलवाना था। जो कर्णावती के पास उदय सिंह था उसको भी किले से बाहर निकलवाना था। बूंदी के राजकुमार को बालक उदय सिंह सौंप दिया गया। बूंदी का राजकुमार था उसको उदय सिंह सौंप दिया गया। बूंदी का राजकुमार सौ वीर घुड़सवारों के साथ सुरंग द्वारा बाहर निकल गया। बूंदी का जो राजकुमार था वो उदय सिंह को लेके और सौ घुड़सवार यानी घोड़ों पे सवारी करते हैं उनको घुड़सवार बोलते हैं, राजकुमारों के साथ ही वो सुरंग द्वारा यानी वही जो महल में सुरंग बनाई होती है उसी से बाहर निकल गया था। उधर कर्णावती ने सब राजपूताइनों को बुलाया, यानी जो राजपूत थे उनकी वाइफों को सबको बुलाया, उनकी पत्नियों को। सबने सोलह श्रृंगार किए, जितनी भी उनकी राजपूताइन थी उन्होंने सब में सोलह श्रृंगार किए यानी तैयार हुई। मांग में सिंदूर भरा और मधुर स्वर में जोहर गान गाने लगी। सब अपना सोलह श्रृंगार करके जोहर गान गाने लगी। जोहर गान होता है जो अपनी लाज और अपने पीढ़ियों की लाज बचाने के लिए सीधी लेडीजें आग में समा जाती थी। चिता धू धू करके जलने लगी। सब राजपूताइन और कर्णावती चिता में तैयार होके चिता में खड़ी हो गई और चिता है वो धू धू जलने लगी।
तभी जवाहरबाई वहाँ आई, वो अपना जल रही थी तभी जवाहरबाई वहाँ आई। वे सर से पांव तक जिहर बख्तर पहने थी। जवाहरबाई थी वो सर से पांव तक जिहर बख्तर पहने थी। जिहर बख्तर होता है जो चमड़े या लोहे का अपना सेफ्टी कवच होता है। उसके हाथ में खानदानी तलवार थी, यानी बहादुर लेडीज़ों के हाथ में जो तलवार होती है वो भी अपने खानदान की तलवार थी। अपनी बहू कर्णावती का माथा चूमकर उन्होंने उसे आशीर्वाद दिया और बोली, उनकी बहू थी कर्णावती, उसका माथा चूमा और उन्हें आशीर्वाद दिया और क्या बोलती है, आक्रमण बढ़ता जा रहा है बहू, यानी आक्रमण है वो युद्ध है वो तेजी से बढ़ता जा रहा है। जब तक तुम विधि पूर्वक अग्नि देवता की शरण में जाओगी तब तक मैं इसके आक्रमण के वेग को थामे रहूंगी। यानी मेरे में इतनी ताकत है कि जब तक तुम अग्नि देवता, वो अग्नि में गई थी, यानी वो जब तक आप अग्नि देवता की शरण में नहीं जाओगे तब तक मैं इसके आक्रमण यानी युद्ध के आक्रमण का जो वेग बढ़ रहा है उसको थामे रखूंगी। जोहर व्रत में विघ्न नहीं पड़ना चाहिए, यानी जो जोहर व्रत रखा है उसमें कोई बाधा नहीं आनी चाहिए। यह कहकर जवाहरबाई ने बचे खुचे योद्धाओं को टेर दी। ये कह के कर्णावती को और जवाहरबाई ने जो योद्धा जो वीर थे एक दो उनको टेर दी, यानी आवाज़ दी। किले का फाटक खोल दिया गया। देवला के राजकुमार के हाथ में चित्तौड़ की पताका थी। देवला का राजकुमार था, उसके हाथ में थी चित्तौड़ की पताका। जवाहरबाई घोड़े को एड़ लगाकर गरजी, हर हर महादेव। घोड़े की एड़ होती है जो घोड़े के पकड़ने का होता है, उसको बजाते हुए गरजी जवाहरबाई की, हर हर महादेव। उनके पीछे राजपूत योद्धा भीषण आंधी की तरह बहादुर खां की सेना पर टूट पड़े। यानी जवाहरबाई पे और उनके जो एक दो वीर थे उन पे बहादुर खां की जो सेना वो आंधी की तरह टूट पड़े। बहादुर खां ऐसी वीरता और साहस को अवाक होकर देख रहा था। बहादुर खां वो खुद यानी उनकी सेना उनको मार रही थी तो बहादुर खां वीरता और साहस को अवाक होकर देख रहा था। जवाहरबाई शत्रु दल में घुसकर क्रुद्ध ततैया की तरह लड़ी। जवाहरबाई थी वो भी अपने शत्रुओं के दल में, शत्रुओं की भीड़ में घुस के क्रुद्ध ततैया की तरह लड़ी। थोड़ी ही देर में उनके सभी सिपाही और वे स्वयं वीरगति को प्राप्त हो गई। इतनी थोड़ी ही देर ये युद्ध चला, इतने में उसके जवाहरबाई के सिपाही और जवाहरबाई दोनों वीरगति को प्राप्त हुए, यानी मर गए। उधर कर्णावती तेरह हजार वीरांगनाओं के साथ जोहरगान करती हुई अग्नि में प्रवेश कर गई थी। कर्णावती थी वो वीरांगनाओं को, कितनी वीरांगना थी, तेरह हजार वीरांगनाओं के साथ जोहरगान करती हुई अग्नि में प्रवेश कर गई थी। जब राजपुरोहित सम्राट हुमायूं के पास रानी कर्णावती की राखी लेकर पहुंचे।
उस समय हुमायूं बंगाल की तरफ कूच करने की तैयारी कर रहा था। जब राजपुरोहित कर्णावती की राखी लेके हुमायूं के पास पहुंचे थे, उस समय हुमायूं बंगाल की साइड जाने की, अपनी सेना लेके जाने की तैयारी कर रहा था। शायद वह पहला मुसलमान था जिसे एक हिंदू बहन ने राखी भेजी। हुमायूं था वो पहला मुसलमान था जिन्होंने एक हिंदू बहन कर्णावती ने उनको राखी भेजी थी। हुमायूं का दिल भर आया और उसने बंगाल की तरफ जाती हुई अपनी सेना का मुख राजपुताना की ओर मोड़ दिया। यानी हुमायूं उस समय वो राजपुरोहित राखी लेके पहुंचा, उस समय बंगाल की साइड अपनी सेना लेके जा रहा था, तो हुमायूं का दिल भर गया वो राखी देख के, और उसने अपनी जो सेना तैयार की पूरी सेना का किस साइड मोड़ दिया, राजपुताना चित्तौड़ की ओर मोड़ दिया। जब वह चित्तौड़ पहुंचा, हुमायूं जब चित्तौड़ अपनी सेना के साथ पहुंचा तब तक बहुत देर हो चुकी थी। हुमायूं की आंखें भर आई, यानी उनकी बहन कर्णावती जौहरगान करके चली गई। उसने बहादुर खां की सेना की धज्जियां उड़ा दी। अंदर बहादुर खां की सेना थी, उन्होंने लड़ाई करके युद्ध करके पूरी सेना को उड़ा दिया था। तो उसने बहादुर खां की सेना की, फिर बहादुर वहाँ हुमायूं की सेना आ गई तो बहादुर खां की सेना थी उसकी धज्जियाँ उड़ा दी, जिसे मांडू के सुल्तान ने बहादुर खां की सहायता की थी। शुरू में बहादुर खां को मांडू की मांडू के सुल्तान ने सहायता की, तो उसे उससे भी बदला लिया हुमायूं ने। उसने बहादुर खां की सेना की धज्जियां उड़ा दी। जिस मांडू के सुल्तान ने बहादुर खां की सहायता की थी उसने भी बदला लिया, सुल्तान मांडू सुल्तान का भी बदला लिया। हुमायूं ने मांडू पर आक्रमण किया। हुमायूं है उसने मांडू पर आक्रमण किया और सुल्तान को बंदी बना लिया। हुमायूं ने अपनी राखी बंद हिंदू बहन रा, रानी कर्मावती के पति विक्रमजीत की कमर में फिर से तलवार बांधी और उसे चित्तौड़ की गद्दी पे बिठाया। चित्तौड़ का फिर राजा रानी कर्मावती का पति विक्रमजीत ही रहा। देखो शब्दार्थ, विद्यमान मौजूद, दमक चमक, जीहर बख्तर कवच पहले जमाने में योद्धाओं द्वारा लड़ाई के समय बचाव के लिए पहने जाते थे। पूर्वज अपने से पहले के पिता, दादा, परदादा आदि। तोमची तोप चलाने वाला, विधि पूर्वक सनातन तरीके से जूझना लड़ना। जोहर वृत्त शत्रु से अपनी मान मर्यादा की रक्षा के लिए स्त्रियों द्वारा अग्नि में जल जाना। गढ़ किला। मुँह बोला मुख से बोला हुआ। विघ्न बाधा, टेर पुकार।
ढहना गिरना, अवाक हैरान बोल न पाना, आस आशा, धज्जियाँ टुकड़े टुकड़े। Thank you.